हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका। एसएससी CONSTABLE GD हो, चाहे सीएपीएफ ट्रेड्समैन की भर्ती हो या हेड कांस्टेबल हो, जो हमारे साथी देखिए अभी आप सोशल मीडिया पर आप लोग एक्टिव रहते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप से आप बहुत सारे ग्रुप से आप जुड़े रहते हैं, उस पर कुछ जानकारी आती है, कुछ यूट्यूब पर लेटर्स जो हैं उनके वीडियोज़ आते हैं, ईमेल जो मिलता है कैंडिडेट्स को उसके वीडियोज़ आते हैं। अब आपके डाउट्स हो जाते हैं कि ये क्या लेटर है, ये ये किसके बारे में है, क्या आईटीबीपी का ट्रेनिंग जो है वो अभी नहीं होगा, क्या ये एसएससी जीडी का है, ये लेटर क्या है। एक कैंडिडेट को ये लेटर मिला है, एड्रेस किया हुआ है कैंडिडेट को। अब सबसे पहले तो मैं आपको आगाह करना चाहूँगा कि जब भी आपके पास में इस तरह का कोई लेटर आता है तो आप बिना सोचे समझे उसको तुरंत प्रभाव से उसको सोशल मीडिया पर या अपने दोस्तों के साथ में शेयर ना करें। यहाँ तक कि आप यदि हमें हमारे साथ भी शेयर करते हैं तो आप एड्रेस उस पर हाइड कर दीजिए आप, क्योंकि आपका एड्रेस जो है वो सार्वजनिक होने का मतलब है कि आपके साथ कोई धोखाधड़ी हो सकती है, कोई ठगी की कार्रवाई आपके साथ में हो सकती है। अब ये एड्रेस इनका हमने हाइड कर दिया है, ये कैंडिडेट हैं क्या है, सबसे पहले तो ये बता दूं ये लेटर कहाँ से इशू हुआ है। तो ये लेटर हुआ है रजिस्टर्ड पोस्ट ईमेल से ये इनको मिला है और ये तेईस अप्रैल 2021 को ये जारी होता है। कहाँ से? Directorate general ITBP MHA government of India, block number two, CGO complex, Lodhi road, New Delhi. किसको ये कैंडिडेट का नाम है, इनका पूरा कंप्लीट एड्रेस, ईमेल आईडी सब कुछ इसमें होता है, वो हमने हाइड कर दिया। हम ये पहचान जो है किसी के देखिए उजागर नहीं करना चाहते हैं। अब ये क्या है लेटर, ये है extension for joining to the post of constable GD recruitment through constable GD sports person 2020 recruitment in ITB police. देखिए ये एसएससी जीडी की कैंडिडेट नहीं है, ये actually constable GD sports person 2020 ITBP की जो भर्ती थी उसकी कैंडिडेट हैं। फाइनल सिलेक्शन इनका हो गया। उसके बाद जब ज्वाइनिंग आती है तो ज्वाइनिंग का एक्सटेंशन आपको मिल सकता है, ये आपका कानूनी अधिकार है आपको, लेकिन आप उसके लिए दावा नहीं कर सकते। आप एक प्रार्थना कर सकते हैं कि मेरे घर में प्रॉब्लम है, मेरे फादर की तबीयत ठीक नहीं रहती है, मेरी मदर की तबीयत ठीक नहीं रहती है, या मेरा कोई एग्ज़ाम है। देखिए एग्ज़ाम वगैरह के लिए साधारणतः एक्सटेंशन नहीं मिलता है, एक्सटेंशन मिलता है खुद के मेडिकल ग्राउंड पे या किसी गार्जियन के मेडिकल ग्राउंड पे कि आपकी देखभाल करने के लिए आपके घर पर और कोई नहीं है, आपकी मदर की तबीयत ठीक नहीं है, आपको मेडिकल पेपर्स भी उसके साथ में एविडेंस के रूप में शो करने पड़ेंगे, या आप जब बाद में एक्सटेंशन के बाद अब जब आप ज्वाइन करते हैं तो उस समय आपको प्रोड्यूस करना पड़ेगा।
इन, इन्होंने एप्लीकेशन दिया था, तो please refer to your application dated nineteenth March two thousand twenty first on the subject cited above. Your request has been considered for extension of joining. You are therefore directed to report basic training centre ITB police Bhanu camp, post office Bhanu, district Panchkula, Haryana on और बिफोर थर्टी फर्स्ट जुलाई टू थाउजेंड ट्वेंटी फर्स्ट। अब ऑन और बिफोर 31 जुलाई 2021, यानी कि उससे पहले कभी भी जा सकती हैं, लेकिन 31 जुलाई को तो इनको जाना ही जाना होगा, वहाँ पर रिपोर्ट करना होगा। It is also intimated that no further extension will be granted beyond thirty first July two thousand twenty first. Moreover ITB police force shall not reply solicit any communication with you if you fail to join by thirty first July two thousand twenty first. यहाँ पर आईटीबीपी ने अपनी मर्यादा भी दिखा दी है कि 31 जुलाई 2021 के बाद में आपको किसी प्रकार का एक्सटेंशन नहीं दिया जाएगा। आपका जो एक्सटेंशन है वो 31 जुलाई को यदि आप फेल रहती हैं, उसमें रिपोर्ट नहीं करती हैं, तो उसके बाद कोई पत्र व्यवहार भी आपके साथ में नहीं किया जाएगा। तो ये एक्सटेंशन का जो है बहुत सारे कैंडिडेट्स हमारे एसएससी जीडी के जो हैं वो भी पूछते हैं कि ये एक्सटेंशन कैसे मिलता है। तो एक्सटेंशन के लिए आपको एप्लीकेशन देनी होती है, उसमें ग्राउंड आपको सॉलिड ग्राउंड्स आपको देने होंगे। ऐसा नहीं है कि मेरा हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का एग्ज़ाम है, मैं उसकी तैयारी कर रहा हूँ इसलिए मैं अभी ज्वाइन नहीं कर सकता, उसके लिए आपको एक्सटेंशन नहीं मिलेगा। एक्सटेंशन के लिए आपका खुद का मेडिकल ग्राउंड प्लस आपके फैमिली मेम्बर का किसी का मेडिकल ग्राउंड, और उसमें भी आपको ये प्रूव करना होगा कि उनकी देखभाल के लिए कोई नहीं है, और जो भी आपका ग्राउंड होता है उसको सक्षम प्राधिकारी जो हैं वो उसको कंसीडर करते हैं, उसके बाद में वो accept करते हैं या रिजेक्ट करते हैं, वो उनकी मर्जी है, लेकिन आप दरख्वास्त दे सकते हैं। ये कैंडिडेट इन्होंने दरख्वास्त दिया था, इनका दरख्वास्त जो है accept हो गया। इनको 31 जुलाई दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस तक इनको एक्सटेंशन दे दिया गया है, यानी उससे पहले कभी भी ज्वाइन कर सकती हैं। इन्होंने अब क्या रीज़न दिया है वो इनके खुद के रीज़न है। तो एक्सटेंशन का ये लेटर है, ये किसी प्रकार का एसएससी जीडी का लेटर नहीं है। जो हमारे एसएससी जीडी के जो साथी ज्वाइन कर चुके हैं आईटीबीपी में, उनका ट्रेनिंग बिल्कुल तय समय पे शुरू हो जाएगा, उनका हो चुका है। तो यदि आपका भी कोई ऐसा पॉइंट है तो आप हमारे साथ डिस्कस कर सकते हैं कि जानकारी के अभाव में आप कहीं रुक नहीं जाएं, कहीं थम नहीं जाएं। यही हमारा मकसद रहता है ऐसे वीडियोस बनाने का कि आपको आपके अधिकारों की पूरी जानकारी होनी चाहिए। जय हिंद।